अगर आप भूत के फिल्म या सीरीज के मजे लेना चाहते हो ठीक गोस्ट बस्टर्स फिल्म के कॉमेडी जैसे ही, तो मैं कहूंगा इस सीरीज को मिस बिल्कुल भी ना करें। और अगर आप मिशन इंपॉसिबल के बेंजी यानी कि Simon Pegg से वाकिफ हो तो उसने और Nick Frost ये दोनों ने मिलकर इस सीरीज को बनाया है। तो हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है जहां पर मैं एक आपका होस्ट और ये रहे मेरे गोस्ट। बात करेंगे इस सीरीज के बारे में, तो बिना आपका वक्त बर्बाद किए शुरुआत करते हैं आज का व्लॉग। तो आज मैं बात करने वाला हूँ अक्टूबर 2020 में, मतलब पिछले साल Amazon Prime पे आया हुआ TRUTH SEEKERS SERIES के बारे में। अभी सीजन 1 में आपको इस सीरीज के 8 एपिसोड देखने के लिए मिलेंगे जो लगभग 20 से 30 मिनट के आसपास के हैं। अगर आप एक ही दिन में बैठ के इस सीरीज को खत्म करना चाहते हो तो आपके 3.5 से 4 घंटे कहीं नहीं गए। तो इस सीरीज की कहानी है एक गस नाम के मिडिल एज्ड विधवा व्यक्ति की जो अपने ससुर के साथ इंग्लैंड के एक छोटे से गाँव में रहता है और वहां के एक स्माइल नाम के मोबाइल और इंटरनेट प्रोवाइड करने वाले एक ब्रॉडबैंड कंपनी में इंजीनियर का काम करता है। लेकिन उसी के साथ एक पार्ट टाइम नौसिखिया paranormal investigator भी है और अपना खुद का एक YouTube channel भी चलाता है। और हाल ही में उसकी कंपनी के बॉस ने, जिसका किरदार Simon Pegg खुद ने ही निभाया है, Elton नाम के व्यक्ति को हायर करता है जिसको ट्रेन करने का जिम्मा गस पे आता है। अभी इनकी जोड़ी इस छोटे से गांव में जिन्होंने इनके सर्विस लिए हुए हैं, जो इस कंपनी के कस्टमर से अगर उन्हें कोई सर्विसिंग का दिक्कत आए तो लोग घर पे जाकर उन्हें सर्विसिंग देते हैं। और गस अपने पैरानॉर्मल एक्टिविटी का भूत Elton पे भी डाल देता है। अभी बचपन में Elton के साथ एक कांड होने की वजह से उसकी भूत प्रेत से बहुत फटती है और उसे वो बिल्कुल पसंद नहीं आती, लेकिन उसकी बहन हेलन को ये सारा सब चीज बहुत पसंद आता है और उसका भी अपना यूट्यूब पे कॉस्प्ले और मेकअप का चैनल होता है। हमेशा अपने गाड़ी में एक रेडियो फ्रीक्वेंसी का कोड सुनते हुए जाते वक्त अचानक उनकी मुलाकात Astrid से, जो अस्पताल से कुछ भूतों का पीछा छुड़ाते भाग रही है, उससे होती है। अभी इन चारों की जोड़ी इनके गांव में होने वाली एक बहुत ही बड़ी भयानक विपदा से जो गए विश्व युद्ध द्वितीय से इस रेडियो मशीन में बंद पड़ी हुई है और गस जिसका सबसे बड़ा फैन होता है वही व्यक्ति अमर होने के चक्कर में कुछ मासूम लोगों की लेगा जान इस ग्रहण में। पीटर टॉइन भी कौन है? Astrid मर गई या जिंदा है? इस वॉशिंग मशीन का क्या राज है जिसके वजह से Elton और उसकी बहन हेलन के बीच हमेशा दूरियां बनी रही? ये इनकी आंखें लाल क्यों है? गस की बीवी कैसे मरी? इस सीरीज में कई सारे राज है जिसका खुलासा हर एक एपिसोड में धीरे धीरे होते जाएगा। तो ये सीरीज बहुत ही फन, लाइट और एक कॉमेडी हॉरर सीरीज है, तो दिमाग पर लोड लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं। इस सीरीज को जैसे जैसे वो जाएगा हर एक एपिसोड से वैसे वैसे आप एंजॉय करते जाओगे और यकीन मानो आप इस सीरीज को देखते देखते आप भी गस के जैसे paranormal investigator बन जाओगे। ये सीरीज यूके में बनी हुई है, इसके क्रिएटर्स actors सब इंग्लैंड के हैं, तो आपको इस सीरीज के अंदर ब्रिटिश एक्सेंट और इंग्लिश सुनने के लिए मिलेगा। अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो जिन्हें ये सुनना अच्छा लगता है या फिर ब्रिटन्स को देखने में अच्छा लगता है तो ये सीरीज आप लोगों के लिए 100% है। एब्सोल्युटली इसके अंदर कोई भी ग्लैमरस कैरेक्टर इस सीरीज के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही नॉर्मल फैमिली के ऊपर ये सीरीज बनाया गया है। लेकिन अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो जिन्हें ब्रिटिश इंग्लिश या फिर एक्सेंट समझ में नहीं आती, उन्हें वो समझने में दिक्कत होती है, तो टेंशन बिल्कुल भी मत लो। सबटाइटल्स हिंदी में भी अवेलेबल है, आप जाकर इस सीरीज का लुत्फ उठा सकते हो। इसका स्टोरी और जिस हिसाब से इसे सेट किया गया है मुझे बहुत ही अच्छा लगा। थोड़ा स्लो जरूर है, आपको पहले दो एपिसोड बहुत ही बोर लग सकते हैं, ऐसे लगेगा कि भाई कितना स्लो चल रहा है, क्या चल रहा है सीरीज के अंदर, कुछ समझ नहीं आ रहा है। क्योंकि अगर कभी कभी आपको, जैसे मैंने पहले ही कहा कि आपको अगर एक्सेंट समझ में नहीं आती, आपको बेस ही नहीं पता, तो आप लोग इसे बोर फील करोगे। और फिर जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि कैरेक्टर्स कोई भी ग्लैमरस बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही रेगुलर कैरेक्टर्स है, तो आपको फीलिंग आने में थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन यकीन मानो जैसे जैसे ये सीरीज आगे बढ़ता जाएगा आप लोगों का इंटरेस्ट इस सीरीज के अंदर गहरा होता जाएगा। सिनेमेटोग्राफी इतनी कुछ खास नहीं है लेकिन अच्छी है, इतनी बुरी बिल्कुल भी नहीं है। और सभी कैरेक्टर्स और actors की एक्टिंग बहुत अच्छी हुई है और यकीन मानो सभी कलाकार बहुत ही मंजे हुए हैं। मैंने उन्हें पर्सनली कभी देखा नहीं है सिवाय मिशन इम्पॉसिबल के Simon Pegg के अलावा। लेकिन ये सीरीज जिसके ऊपर मेन बेस्ड है वो है निक। उसके कोई भी सीरीज या मूवीज मैंने देखे बिल्कुल भी नहीं है। हाल ही में उसका मैंने एक मूवी देखा था फाइटिंग विद फैमिली। ये एक रियल WWE champion लड़की के फैमिली के कहानी के ऊपर बेस्ड है। ये फिल्म netflix या Amazon Prime पे अवेलेबल है, तो कभी वक्त मिले तो जाकर देखना जरूर। बहुत ही अच्छा मोटिवेशनल फिल्म है और एक रियल लाइफ स्टोरी पे बेस्ड है, तो आपको और अच्छा लगेगा। अगर आप WWE को फॉलो करते हो तो आपको और भी अच्छा लगेगा। तो मैंने यही फिल्म इसका फर्स्ट और लास्ट देखा था। निक का मैंने इसके पहले कोई भी कुछ कंटेंट देखा नहीं है, तो इसके वजह से ही उसका थोड़ा एक्सेंट समझने में थोड़ा मुश्किल हो सकता है इनिशियली। तो हिंदी के साथ साथ कई सारे डिफरेंट लैंग्वेजेस में ये सबटाइटल्स अवेलेबल है, तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं करना। तो रेटिंग की बात करूँ तो एक इंडिपेंडेंट Amazon प्रोडक्शन है, तो उन्होंने इसे रेट किया है 16+ या फिर PG-13 भी बोल सकते हो। तो मतलब 16 या 13 साल के नीचे बच्चे इस सीरीज को बिल्कुल भी ना देखें और मैं कहूँगा कि सीरीज को अकेले ना ही देखे, पर लेकिन पेरेंट्स के साथ या फिर फैमिली के साथ आराम से बैठ के कंफर्टेबली बैठ के सीरीज को एंजॉय कर सकते हैं। इस सीरीज के अंदर बिल्कुल भी कोई भी बोल्ड सीन नहीं है, थोड़ा बहुत गाली गलौज है कहीं कहीं जगहों पे, ज्यादा नहीं है, तो इतना भी अनकंफर्टेबल महसूस नहीं करेंगे। तो ओवरऑल ये सीरीज एक fun comedy horror drama series है, आप लोगों के लिए एक अच्छा टाइम पास, मतलब आप बोर तो नहीं होंगे लेकिन आपको एक कंटेंट जरूर पसंद आएगा। एकदम चिल में होकर ये हफ्ते में खत्म करो या एक दिन में देखकर खत्म करो, ये आप पर निर्भर करता है। अब मैंने भी ये सीरीज बहुत पहले देखी थी, तभी मैं रिव्यूज नहीं करता था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि आप लोगों ने कंटेंट मिस नहीं करना चाहिए, इसलिए मैं आप लोगों को कंटेंट के बारे में बता रहा हूँ। ऑब्वियसली कंटेंट बहुत पुराना है, तो कई सारे लोगों ने ये कंटेंट पहले ही देख लिया होगा, मतलब ये सीरीज को फॉलो करते होंगे और आप लोगों को पता भी होगा कि इसका सीजन 2 बहुत ही जल्द आने वाला था। इसका स्टोरी लाइन इन्होंने पहले से सीजन 1 में बिछा दिया था।
लेकिन वो नहीं हो रहा है, फिलहाल के लिए कैंसिल हो चुका है। क्रिएटर्स ने कहा कि अभी सेकंड सीजन बनाने नहीं वाले हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है बहुत ही जल्द आने वाले समय में इसका सेकंड सीजन बहुत ही दमदार और अच्छा वाला तगड़ा आगे लेकर आ सकते हैं। मे बी सेम actors दिखेंगे या फिर अलग actors देख सकते हैं, अपने को नहीं मालूम। तो खास बात है इस सीरीज के देखने के लिए अगर जाओगे तो कास्टिंग, जैसे कि मैंने पहले कहा, इसका कंटेंट प्लॉट बहुत ही अच्छा है और ये सारे कैरेक्टर्स आपको बहुत अच्छे से अट्रैक्ट करेंगे। तो मैं इतना ही कहूंगा कि आप जाओ, इस सीरीज को देखो, इस सीरीज को एंजॉय करो, आप लोग बोर बिल्कुल भी नहीं होंगे। जैसे मैंने पहले ही कहा, अगर आप लोगों ने सीरीज देखा है या फिर जाकर देखोगे या फिर इस कंटेंट के बारे में पता नहीं था, फिर मेरे व्लॉग के बारे में कुछ बोलना हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो बस इस व्लॉग में इतना ही। अगर आपको मेरा व्लॉग या चैनल पसंद आता है तो इसे लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब होने के बाद जैसे स्क्रीन पे आ रहा है वैसे घंटा और ऑल बटन दबाना, ताकि मेरे जब भी नए नए व्लॉग्स आएंगे तभी आप तो नोटिफिकेशन पहुंच जाएंगे। और अगर आप वीडियोस देखने वाले में से नहीं हो तो मेरे प्रोजेक्ट नो वन पॉडकास्ट को भी जाकर सुन सकते हो, वहां पे मैं फिल्म की रिव्यूज डालते रहता हूँ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो या मेरे दूसरे व्लॉग भी देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पे या फिर एंड स्क्रीन पे उसके लिंक्स आ रहे होंगे, आप वहां पे भी जाकर देख सकते हो। तो आपसे फिर मुलाकात होगी मेरे दूसरे व्लॉग पे। टिल then tension लेने का नहीं, माँ बाप को परेशान करने का नहीं, बाज वाले को बेवजह छेड़ने का नहीं। बाय।